Hi guys, welcome to Study Couch. तो आए दिन हम ये सुनते रहते हैं कि इंडिया का जो Foreign Exchange Reserve या Forex Reserve जो है वो इतना बढ़ गया, इतना घट गया, जो कि अभी मोस्ट रिसेंटली 600 बिलियन से भी ऊपर हो गया। तो ये एक्चुअली में क्या होता है, किसी भी कंट्री के द्वारा उसका Foreign Exchange Reserve क्यों रखा जाता है और इंडिया का जो ये Foreign Exchange Reserve है ये कहाँ पे रखा है, इसके बारे में पूरा डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Forex Reserve या Foreign Exchange Reserve के बारे में कि ये एक्चुअली में होते क्या है। तो ये कुछ एसेट्स होते हैं जिन सबको रिजर्व में रखा जाता है किसी भी कंट्री की सेंट्रल बैंक के द्वारा। बट यहाँ पे एक कंडीशन है कि ये सारे एसेट्स जो हैं बस उस कंट्री की जो करेंसी है उसको छोड़ के बाकी किसी और कंट्री की करेंसीज में होने चाहिए। अब ज़्यादातर ग्लोबल लेवल पे सारे वर्ल्ड में जो भी रिजर्व में रखे जाते हैं वो यूएस डॉलर्स रखे जाते हैं। क्यों रखे जाते हैं? क्योंकि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो ट्रेड होती है वो डॉलर की करेंसी में होती है। इस वजह से जो भी रिजर्व्स होते हैं उन सब में सबसे ज़्यादा जो अमाउंट रखी जाती है एसेट के रूप में वो डॉलर होती है। इस वजह से ही जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट जो Foreign Exchange Reserve है वो चाइना के पास में है, जिसकी टोटल अमाउंट यहाँ पे तीन ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा है। अब इन एसेट में डॉलर तो रखा ही जाता है, बट उसके अलावा कभी-कभी गोल्ड भी रखा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे रसिया का जो Foreign Exchange Reserve है वहां पे ज्यादातर यूएस डॉलर तो है ही, बट उसके साथ-साथ जो रसिया है वहां रिजर्व में गोल्ड भी रखती है। सिंस ज़्यादातर जो ट्रेड्स होती हैं यूएस डॉलर्स में होती हैं, और अगर किसी कंट्री का जो Foreign Exchange Reserve काफ़ी ज़्यादा यूएस डॉलर्स में है तो उसके लिए जो इंटरनेशनल ट्रेड्स होंगी उन सबको एग्जीक्यूट करना काफ़ी आसान हो जाता है। उसके साथ साथ जैसे कि मान लो कोई भी कंट्री है वहाँ पे Foreign Exchange Reserve काफ़ी ज़्यादा है और वहाँ पे इकोनॉमिक स्लो डाउन हो जाता है, तो इकोनॉमिक स्लो डाउन जब होता है तो इम्पोर्ट उस सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। और जब वहाँ पे किसी और करेंसी के, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर डॉलर जो काफ़ी ज़्यादा उसके Foreign Exchange Reserve में है, तो उसके इंपोर्ट को सपोर्ट किया जा सकता है। तो मतलब किसी भी कंट्री की जो सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी होती है उसके लिए ये एक बैकअप फंड की तरह काम करता है। अगर वहाँ की इकोनॉमी डगमगा जाती है तो ऐसी सिचुएशन में ये एक बैकअप फंड की तरह उस कंट्री के लिए काम करता है। अब यहाँ पे इंडिया के रेस्पेक्ट में हम बात करते हैं। इंडिया का जो Foreign Exchange Reserve है या Forex Reserve जो है उसमें कैश भी होता है, बैंक डिपॉजिट्स, बॉन्ड हो गए या फिर फाइनेंशियल एसेट्स हो गए, जो कि काफ़ी सारी फॉरेन करेंसीज में होते हैं। और यहाँ पे जो rbi है उसके द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। rbi का जो एक्ट है, Reserve Bank of India Act and Foreign Exchange Management Act, जो कि 1999 में पास किया गया था, इन दोनों एक्ट के थ्रू ही यहाँ पे rbi को लीगल प्रोविजन दिया जाता है कि जो Foreign Exchange Reserve है उसको मैनेज किया जाए। और जनवरी 2021 तक इंडिया का जो Foreign Exchange Reserve था वो वर्ल्ड का fifth largest foreign exchange reserve था। इससे ऊपर यानी कि फोर्थ नंबर पे यहाँ पे रशिया आता है।
और इंडिया के इस foreign exchange reserve में कई सारी चीजें हैं, जैसे कि फर्स्ट यहाँ पे फॉरेन करेंसी एसेट्स, मतलब कि ये जो भी टोटल यहाँ पे Forex Reserve है उसका सबसे बड़ा कंपोनेंट है। इसमें बैंक नोट्स हो गए, डिपॉजिट्स हो गए, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गई, जो भी रिजर्व करेंसी उन सब की बॉन्ड्स या ट्रेजरी बिल्स, इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं वो सब फॉरेन करेंसी के एसेट में आती हैं। और इंडिया में मार्च 2021 तक जो टोटल फॉरेन करेंसी एसेट था वो 536 बिलियन डॉलर के आसपास में था, जिसमें से 359.87 बिलियन डॉलर जो था वो बेसिकली ओवरसीज की जो सिक्योरिटीज हैं उन सब में इन्वेस्ट किया गया था। बाकी यहाँ पे 153.39 बिलियन डॉलर जो है वो यहाँ पे बाकी कंट्रीज की जो सेंट्रल बैंक्स हैं उन सब में डिपॉजिट कर रखा है। उसके अलावा जो बाकी 23.42 बिलियन डॉलर बचता है जो कि टोटल एफसीए यानी कि 536 का 4.36% है, इतना डॉलर, इतना बिलियन डॉलर जो है ओवरसीज जो बाकी फॉरेन कंट्रीज में जो कमर्शियल बैंक हैं उन सब में डिपॉजिट कर रखा। तो कुछ इस तरीके से इंडिया का फॉरेन करेंसी एसेट डिस्ट्रीब्यूटेड है। उसके बाद सेकंड नंबर पे यहाँ पे आता है गोल्ड, जो कि टोटल Forex Reserve जो है उसका 6.6% कॉन्स्टिट्यूट करता है। मार्च 2021 तक rbi के पास में 695.31 मैट्रिक टन गोल्ड था, जिसमें से 403.01 मैट्रिक टन जो था उसको यहाँ पे बैंक ऑफ इंग्लैंड और बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट इन दोनों में कस्टडी के रूप में रखा गया है। और बाकी यहाँ पे 292.30 टन जो गोल्ड है उसको डोमेस्टिकली मतलब कि इंडिया में rbi के पास में ही इतना गोल्ड रखा हुआ है, बाकी फॉरेन कंट्रीज में है। अब थर्ड नंबर पे आता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स, जिसको कि XDR के नाम से भी डिनोमिनेट किया जाता है। ये यहाँ पे एक सप्लीमेंट्री एसेट की तरह काम करते हैं जो हमारे मेन Foreign Exchange Reserve होता है उसके लिए। इनको डिफाइन और मेंटेन करने का जो काम है वो IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा किया जाता है, जिनको कि 1969 में IMF के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ये कोई करेंसी नहीं है और ना ही यहाँ पे IMF पे कोई क्लेम है, ये बेसिकली एक करेंसी पे क्लेम है जिसको कि IMF के जो मेंबर कंट्रीज हैं उन सब के द्वारा रखा जाता है और उस करेंसी पे वो एक्सचेंज कर सकते हैं। और किसी भी कंट्री के लिए XDR या SDR की जो वैल्यू है उसको कैलकुलेट करने के लिए पांच मेजर करेंसीज की एक वेट बास्केट बनाई जाती है, जिसमें US dollar, euro, Japanese yen और चाइनीज युआन, उसके अलावा ब्रिटिश पाउंड, ये सब करेंसीज इंक्लूडेड है। इन सब के बेसिस पे ही यहाँ पे XDR की वैल्यू को किसी भी कंट्री के लिए डिटरमाइन किया जाता है। और इन पे जो इंटरेस्ट रेट होती है वो यहाँ पे इंटरेस्ट होता है जो कि मेंबर्स को पे किया जाता है उनकी SDR होल्डिंग्स पे। अब फोर्थ एंड लास्ट है रिजर्व ट्रांसपोजिशन। ये बेसिकली इसका मतलब यहाँ पे ये हो गया कि कोई भी कंट्री जो कि IMF के मेंबर है उसका जो रिक्वायर्ड कोटा है उसकी करेंसी को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में प्रोवाइड कराने का, उसका एक पोर्शन होता है जिसको रिजर्व ट्रांसपोजिशन के नाम से जाना जाता है। इसको सिंपल टर्म में हम ऐसे समझ सकते हैं कि ये आईएमएफ में एक इमरजेंसी अकाउंट होता है किसी भी कंट्री का, और यहाँ पे वो कंट्री आईएमएफ की मेंबर ऑब्वियसली होनी चाहिए। तो आईएमएफ मेंबर्स के जो ये कंट्रीज हैं इनका एक इमरजेंसी अकाउंट है जिसको वो किसी भी टाइम एक्सेस कर सकते हैं बिना किसी कंडीशंस पे एग्री किए हुए और बिना कोई सर्विस फीस वगैरह दिए हुए। इन चारों से मिलके ही इंडिया का जो foreign exchange reserve या forex reserve है वो कंप्लीट होता है। चारों को कंबाइन करते हैं तभी जाके उसको इंडिया का foreign exchange reserve या forex reserve बोलते हैं। तो यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन forex reserve के बारे में। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.